जगड़ा है लाइफ स्टाइल का जगड़ा है कल्चर का संस्कृती का और हर मजव अपनी संस्कृती को अल्ला से जोड़ता है कि अल्ला ये कह रहा है क्या अल्ला टाइम टाइम पर नई नई बाते कहता है या पुराने टाइम में जो कुछ कह दिया गया है वही सच है या आगे फ्यूचर में कुछ और नई नई बातें भी कहेगा भाई साब का अच्छा सवाल था कि किसी को दो राइन हैं कि अल्ला आएके भगवाने के सब मानते कैसे उसी की अबादत करना चाहिए लेकिन हर मजब अपनी कल्चर अपनी संस्कृति को देखके स्टाइल बजलता है तो अल्ला ताला जो पहले के चुका वो अभी भी से में के टाइम टाइम पे बजलता है भाई साब का सवाल अच्छा है लेकिन ये कहना चाता हूँ जवाब देने के पहले भाई साब ने का कि सब मानते है कि अल्ला एक है यह मैं नहीं मानता हूँ कि सब मानते है मैं नहीं मानता हूँ कि सब मानते यह यह मेरा फिल्ड है यह मेरा फन है गहर मुस्लिम से बात करना मैं यह नहीं मानता हूँ कि हर गेर मुसमें मानते है अल्ला एक है कि भगवान एक है कई लोग भगवान में मानते ही नास्तिक कहते है और जो लोग कहते है भगवान में मानते है हर कोई एक में नहीं मानता कितने लोग तीन में मानते कितने लोग सौं में मानते तो पहले आपके जो सवाल का जो पहला था हर इनसान मानता है भगवाने के उससे मैं मुत्तिक नहीं हूं दूसरी चीज कि सब एकी भगवान एकी इश्वर को पुछते है कि इबादत करते है ये भी मैं नहीं मानता हूं ये बात है कि अक्सर लोग मानते कि भगवान एक है, यहां तक के तो सही है, अक्सर सब ने हैं, अक्सर, लेकिन एक ही भगवान को पूछते हैं, सब लोग एक भगवान को नहीं पूछते हैं, मिसाल के तोड़ पे अक्सर कुरान कहते हैं, कुरान कहते हैं, कि जो लोग कहते है कि एक बगवान को मानते है लेकिन और को भी पुछते है उसे कहते है शिर्क आप पूछेंगे आम इंसा बगवाने के माले के के बोलेंगे लेकिन जा रहे पूझ रहे बुद को पूझ रहे कभी इसको पुछते है कभी इसको पुछते है तो ये आप अगर धरम के किताब पढ वैबिल पड़ो, बेच पड़ो, ये सब इसकी मुमानियत है, ये हराम है कि किसी और को पूझना, इसके बावजूद, धरम के मानने वाले अकसर, दूसरी चीज़ को पूझते है जो बिल्कुल गलत है, तो ये कहना कि इन्सान एकी भगवान में मानता है और उसी को पूछता है बिल्कुल गलत है आप देखेंगे आम तोर पर जो फरक है कि जो कुरान कहते ताला उल्या कलमतिं सवाइं बैना बैनकुम आपस मुठ चीफ पर आओ जो हम और आप में यक्सा है सबसे पहनी बात है कि हम एकी इस शुर एकी भगवान की अबादत करे एकी भगवान में मानना काफी नहीं मानने के इलावा उसी की अबादत करना और किसी की नहीं आपका एहम सवाल कि हर मजभ एकी भगवान कहता है यह बिल्कुल सही है एक ही भगवान की अबादत कहना कि बिल्कुल साहिए लेकिन अपने तहजीब के हिसाब से बदलते रहता है ये कहना गलत है और अल्ला ताला कितने माँ बदलता है ये कह सकते है कि टाइम जाने के वज़े से किताबे बदलती गई अल्ला का जो पैगाम है बेसिक पैगाम उस्यम है वो बदलता नहीं चै People के एक एक ईश्वर की अबादत करो वो बदलता नहीं उसके कुछ चीजे उपरी चीजे शायद बदले बिल्कुल किस तरीके से अबादत करना हम जिस तरीके से सलापण़टे है वो चौदा सो साल पहले मुहम्म्म्म स्वल्ला अच्छ में पेगंबर के जरी नादिल हुआ लेकिन जो मेन है कि एकी ईश्वर है एकी ईश्वर की अबादत करना चाहिए वो खबी भी बेड़ेंगा लेकिन टाइम जाने के वज़े से जो मदभी किताबें लोग बदलते हैं अगरी, ताल जिए लिवी बहिता इस Ranger, विवी बताव कर लोगे आयत 1,800 इसके माझी है कि लानत ये वो लोगos पे जो लोगो किताब अपने हाश से लिखते है और कहते है आलाह के तरफ से है लानत ये उनके उपर जो कमाते हैं और लानत ये उनके हाथ के उपर तो अल्ला तो अल्ला फर्माते है किताबे बदली गई है तो जितने मजभी किताबे है आज की तारिक में सारी कुरान मजीद को छोड़के विल्यम मोर एक किटिक है इस्लाम के खिलाफ किता है बहुत शुद्धत वे इस्लाम के खिलाफ है उनने लिखी थी 200 साल पहले कि शायद एक ही मदभी किताब है जो पूरी पाक है 1200 साल तक के वह कुरान तो एक ही किताब जो महफूज है क्यों? अजो अजो पूरी पाक है पूरी पाक है वह सिर्फ मुस्लिम के लिए नहीं और सिक उस वक्ट के लिए वो सारे इनसानियत के लिए और ताक है तो क्योंके ये किताब महफूज रखने वाली किताब है ये किताब कभी नहीं बदलेंगी ये आखरी है और आला अला तला फर्माते है सुरे माइदा में 5 आथ नमर 3 में क्या मैंने इनस्थानों के लिए इसक्नाम चुना और उनके लिए ये मखभ सबसे बहुती मखभ चुना और ये मुकमर हो गया इसके बाद कुछ चीज नहीं नहीं आगी और कुछ चीज निकाई नहीं जा सकती तो पहले जितने किताबे आये जितने नाजिल हुए अल्ला ताला के वो बदलते गए क्योंकि उसे महफूँ रखने की जरुवत थी नहीं क्योंकि वो पैगाम पूरा मुकम्मिल पैगाम ताक क्यामत तक ठाई नहीं लेकिन आकरी पैगामर मुकम्म्मद पैगाम पहले है उनका जो पैगाम है और जो किताब नाजिल की गए कुरान वो ताक कैमत तक होने वाली थी इसलिए उसे महफूँ जखा गया है तो अल्ला सुभाना उत ताला ने चौदा सो साल पहले समझे कि यह वक्त ही सही है कि इंसानियत उस दर्जे पर पहुच गई कि वो पुरान को समझ सके आप मुझे पुछेंगे कि कुरान पहले क्यों नाजिल किया 14 साल पहले क्यों किया 10 साथ पहले क्यों ने किया तो मैं कहूँँगा कि अल्ला ताला हमारा खालिक है वो जानता है कि इंसान कब किस चीश समझ सके मिसाल तो मेरा बेटा कहेंगा कि मुझे डॉक्टर बनने का है डारेक्ट मेडिकल कॉले में दालो मैं बहुँगा पहले बैटेंट करो स्कूल जाओ, फिर कॉलेज जाओ, फिर मेडिकल कॉलेज जाओ तो उसी तरी किता अल्ला सुभाना अटार हमारे खालिक है वो जानते थे कि ये चौदा सो साल पहले इंसान इस दर्जे पे पहुचे कि वो कुरान को समझ सके और उनने नाजिल किया और अब ये आखरी किताब है इसके बाद कोई भी नया पेखंबर नहीं आएंगा इसके बाद कोई कहता है कि मुझे अल्ला ताला से वही आती है उसको साइकेट्रिस की सर्वत है साइकेट्रिस लिमाग की विमारी है